अगर आप लंच बॉक्स के लिए कुछ ऐसी रेसिपी बनाना चाहते हैं जिसमें curry और साइड डिश आपको अलग बनाना ना पड़े, तो आपके लिए ये रेसिपी बहुत ही हेल्पफुल होगी। बहुत ही झटपट बना सकते हैं आप इसको, और आप इसको curry की तरह भी खा सकते हैं या फिर आप इसको साइड डिश की तरह भी ले सकते हैं और खाने में भी बेहद मज़ेदार होगी। बिना देरी किए चले जान लेते हैं रेसिपी को। इसको बनाने के लिए पैन में मैंने तेल को गर्म कर लिया था और इसमें मैंने तड़के के सारी चीज़ों को डाल लिया है, जैसे कि ज़ीरा, राई और थोड़े से चना दाल और थोड़े से उड़द दाल को। तो इसकी क्लिप थोड़ी सी मिस हो गई थी तो मैंने इसको डायरेक्टली आपको दिखा दिया। और उसके बाद इसमें हमें 10 से 15 तक लहसुन की कलियों को डालना होगा। और उसके बाद 3 हरी मिर्च को लेकर मैंने इस तरह से बीच में कट कर लिया है और इसको भी मैंने डाल लिया है। और इन सारी चीज़ों को 1 मिनट के लिए बस सॉर्ट कर लिया है मीडियम फ्लेम पर। और उसके बाद एक फाइनली चॉप की हुई प्याज को भी मैंने डाल लिया है। अभी उसके बाद हमें इसमें थोड़े से कड़ी पत्तों को भी डालना होगा। अभी डाले हुए सारी चीज़ों को फिर से 1 मिनट के लिए पका लीजिए। इस तरह से 1 मिनट तक पका लेने के बाद जब हमारी प्याज थोड़ी सी पिंकिश कलर में आ जाए तब हमें इसमें फाइनली चॉप की हुई cabbage को डालना होगा। cabbage को डालने के बाद सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और हाँ, चैनल पर नए आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही लगे बेल को दबा दीजिएगा, जिससे मेरे हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। देखिए, इस तरह से सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेने के बाद इसमें हमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालना होगा और उसके बाद बस आधे छोटे चम्मच जितनी हल्दी को भी डालना होगा। और फिर से सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और उसके बाद इसको हमें लिड के साथ कवर कर देना है। और इसी तरह से मीडियम फ्लेम पर बीच बीच में लिड हटाते हुए इसको अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेना है जब तक कि हमारी cabbage जो है वो थोड़ी सी सॉफ्ट ना हो जाए। और इस तरह से पका लेने के बाद 4 से 5 मिनट तक पका लीजिए। उसके बाद इसमें मैंने एक बड़े साइज़ के टमाटर को लेकर रफली चॉप करके इसमें डाल लिया है। अभी टमाटर को भी अच्छे से मिक्स कर दीजिए और उसके बाद फिर से हमें इसको पकाना होगा जब तक कि हमारे टमाटर जो है वो थोड़े से सॉफ्ट ना हो जाए। और उसके बाद इसमें हमें डालना होगा 1 छोटे चम्मच जितने लाल मिर्च पाउडर और 1 छोटे चम्मच जितने धनिया पाउडर। और उसके बाद फिर से इन सारी चीज़ों को भी अच्छे से cabbage के साथ मिक्स कर दीजिए। हमने एक्स्ट्रा स्पाइसेस कुछ भी हम पे इस्तेमाल नहीं किया है, बस सिंपल मसालों के साथ इसको बना रहे हैं। अभी इसको डालने के बाद फिर से हमें लिड के साथ कवर करके इसको 4 से 5 मिनट तक पकाना होगा। हमारे cabbage का fry जो है वो अच्छे से बन के तैयार है। और फाइनली इसमें थोड़ा सा फाइनली चॉप किए हुए हरे धनिया को डालकर लिड के साथ कवर करके स्टोव की फ्लेम को ऑफ कर दीजिए। और आप इसको अभी सर्व कर सकते हैं, चाहे तो राइस के साथ या फिर आप इसको चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बेहद मज़ेदार होगा। आप भी ज़रूर रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और आपको इसका टेस्ट कैसे लगा आपका फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए शेयर कर दीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो रेसिपी को एक छोटा सा लाइक करके अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसको शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए बेल के साथ। Thank you for watching.